आंवला इन 3 तरीकों से लगाएं, बाल होंगे घने और मजबूत। आजकल बालों से जुड़ी समस्या काफी बढ़ गई है। खराब लाइफस्टाइल, प्रदूषण और धूल मिट्टी की कमी के कारण बाल जल्दी झड़ने लगते हैं। इसके लिए आप आंवले का इस्तेमाल कर सकती हैं। यह बालों की कई समस्याओं को दूर करने में मदद करता है। आइए जानते हैं इसे बालों में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आंवले के गुण। आंवले में anti bacterial, fatty acids, vitamin C, calcium आदि गुण पाए जाते हैं। यह शरीर के अलावा बालों के लिए काफी फायदेमंद होता है। आंवला और दही। बालों में लगाने के लिए आंवला और दही भी बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है। इससे बालों को मॉइस्चर मिलता है और स्कैल्प का पीएच लेवल भी सही रहता है। कैसे बनाएं आंवला और दही का मास्क? इसे बालों में लगाने के लिए 2 चम्मच आंवला पाउडर में 2 चम्मच दही मिक्स कर लें। अब इस पेस्ट को बालों पर अच्छे से लगाएं। करीब 1 घंटे बाद बालों को धो लें। आंवला और तुलसी की पत्तियां। आंवला पाउडर और तुलसी की पत्तियों को बालों में लगाना फायदेमंद हो सकता है। इसमें मौजूद एंटी बैक्टीरियल गुण बालों को डैंड्रफ से बचाते हैं और बालों को मजबूत बनाते हैं। कैसे लगाएं आंवला और तुलसी के पत्ते? इसे लगाने के लिए पहले आंवले के पाउडर में तुलसी के पत्तों को मिक्स करके पेस्ट बना लें। अब इसे स्कैल्प पर लगाकर कुछ समय के लिए रखें। इसके बाद बालों को धो लें। आंवला और मेहंदी पाउडर। आंवला में मौजूद गुण बालों को जल्दी सफेद होने की समस्या से बचाता है। यह बालों की चमक को भी बरकरार रखने में मदद करता है। इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह लगाएं मेहंदी और आंवला। सबसे पहले आंवला पाउडर और मेहंदी को अच्छे से मिक्स कर लें। अब इस पेस्ट को बालों में लगाएं। इससे बाल नेचुरली काले होंगे। यह बालों को नुकसान भी नहीं पहुंचाता है। आंवले का बालों में इन तरीकों से इस्तेमाल किया जा सकता है। स्टोरी अच्छी लगी है तो शेयर करें। ऐसी अन्य जानकारी के लिए क्लिक करें।